आज मैं आपके लिए लाई हूँ बस दो मिनट में बनने वाली नाश्ता ब्रेकफास्ट की रेसिपी, जो कि काफ़ी हेल्दी और काफ़ी टेस्टी और इजी सुबह की भागदौड़ के लिए बहुत ही इजी है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले हम मूंग की दाल जो पीली वाली, धुली वाली होती है, उसे हम भिगो लेंगे रात भर के लिए, ताकि अच्छे से ये भीग जाए। आप चाहे तो दो से तीन घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। ये देखिए अच्छे से भीग गई, एक कप के लिए मैं इसे भिगो ली हूँ। अब इसे मिक्सी जार में हम पीस लेंगे अदरक और हरी मिर्च डाल के। यहाँ पे एक इंच अदरक और दो से तीन हरी मिर्च ले रही हूँ। आप इसे पीस के रात भर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और सुबह उठ के फटाफट सुबह की भाग दौड़ में आप इसकी नाश्ता बना सकते हैं। ये नाश्ता आप लंच बॉक्स में भी डाल सकते हैं, बच्चों को भी पसंद आने वाली है। इस तरह से हम इस पीस लेंगे फाइन और इसे किसी भी मिक्सिंग बॉल में हम इसे निकाल लेंगे और जार धो के हम पानी इसमें डाल लेंगे, स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे और यहाँ पे थोड़ी सी हम इसमें हल्दी डालेंगे कलर के लिए और यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे एक चम्मच खड़ा जीरा ले रही हूँ, ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। हल्की सी इसमें हल्दी डालेंगे तो कलर बहुत ही अच्छा लगेगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और यहाँ पे बैटर न ज़्यादा पतली होनी चाहिए, न यहाँ पे ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए। आप इसे बेसन का चीला, मूंग दाल का चीला या मूंग दाल के डोसा भी बोल सकते हो। आप यहाँ पे तवा को गर्म कर लेंगे हम। मैं यहाँ पे लोहे के तवा में बना रही हूँ, तो लोहे के तवा में बनाए तो अच्छे से इसे पहले गर्म कर लें। घी, बटर, ऑयल किसी चीज़ से हल्का सा हम इसे ग्रीस कर लेंगे, इसमें कोई भी ऑयल नहीं है। अब इस तरह से हम जिस तरह से डोसा फैलाते हैं उस तरह से हम एक कलछी डाल के इसे हम इस तरह से फैलाते जाएँगे चारों साइड घुमाते हुए। देखिए अब घुमाते घुमाते ही ये आधे पक गई है और ऊपर से हल्का सा ड्राई होने के बाद हम इसमें ऑयल, ग्रीस, बटर जो आपको पसंद है हल्का सा लगा सकते हैं या बगैर लगाए भी आप इसे बना सकते हैं। अब इसमें हल्का सा हम यहाँ पे Chaat masala स्प्रिंकल करेंगे स्वाद के अनुसार, आप चाहे तो डाल सकते हैं, डालने से स्वाद लगेगी। थोड़ी सी Hara dhaniya और थोड़ी सी यहाँ पे मैं Paneer डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, वरना ऐसे भी ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब अंदर से अच्छे से पी तवा के साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो गए तो इसे आप डोसा, चीला जो भी बोल सकते हैं, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो ये आप चट, हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ, कॉफी के साथ, दही के साथ, किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। बड़ों से लेके बच्चों तक सभी को ये पसंद आने वाली नाश्ता है और बस दो मिनट में ये झटपट तैयार होने वाली। सुबह की भागदौड़ के लिए काफी इजी है, हेल्दी है। शाम के भी छोटी मोटी भूख में आप इसे बना सकते हैं और ये बेस दाल को पीस के आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, दो दिन तक बहुत ही इजी तरीके से इसे बना सकते हैं। काफी क्रिस्पी है और मूंग की दाल है, प्रोटीन से प्रोटीन से भरपूर है, हेल्दी भी है। बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Thank you watching.